नमस्कार सुबागत है आपका आपकी साथ मैं हूं माथरी कलाल राजिस्थान में सप्ता का उंट किस करवट बैठेगा इसका फैसला 11 दिसंबर को होगा लिहाजा राजिस्थान गौरव संकल्प पत्र के नाम से बीजेपी ने घोशना पत्र जारी कर दिया है इस घोशना पत्र में कई बड़े वाइदे हैं लेकिन बीजेपी के घोशना पत्र में एक वादा ऐसा है जो दूसरी बाग्यों से एक दम इतर है ये वादा है अगर बीजेपी सत्ता में लोटी तो गोरख धंदा शब्द का इस्तेमाल को अपराद बना दिया जाएगा बीजेपी का माना है कि गोरख धंदा शब्द नाथ पंत के गुरू गोरख नाथ को अपमानत करने वादा है राजस्थान के चुनावी रण में विजह पता का फहराने को बेताब बीजेपी ने नया सुत्र खोज निकाला है शब्तों से सियासत साथने का बीजेपी के संकल्पत्र के मुताबिक अगर वो सत्ता में वापसी करती है तो गोरक धंधा शब्द को सदा के लिए डिक्षनरी से समाप्त कर देगी यही नहीं अगर कोई शक्स गोरक धंधा शब्द का इस्तेमाल करते पाया गया तो उसे जेल की हवा भी खानी पड़ सकती है विरोज़गारी और विकास के तमाम दावों के साथ बीजेपी का ये गोरक धंधा वाला फंडा चौकाने वाला है लेकिन राजनीती में कुछ भी बेकार नहीं होता लिहाजा बीजेपी ने भी बड़ी सोची समझी रणनीती के तहट गोरक धंधा शब्द पर रोक लगाने का ऐलान किया लेकिन अचानक बीजेपी इस गोरक धंधा शब्द से इतना क्यों भी दग गई क्यों बीजेपी ने अपने संकल पत्र में बगाईदा एलान किया कि वो गोरक धंधा को सदा के लिए समप्त कर देगी आखिर बीजेपी इस शब्द से क्या सियासी फाइदा हासिल करना चाहती गोरक धंधा शब्द के खात्मे के पीछे बीजेपी की सोच बिलकुल साथ है दरसल उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आजितिनात गोरक नात संप्रदाई के महंत है राजस्थान में गोरक नात संप्रदाई के अनुयाई अच्छी खासी थादाद में है गुरू गुरक नाफ से जुड़े नाफ संपरदाई के मट और आसन भीका नेर से लेकर बार्मेद और जालोर समेट गई जिलो में है यही नहीं नाफ संपरदाई का फष्चिम राजस्तान में अच्छा खासा प्रभाव है लिहाजा नाथ संपरदाई के अनुजाईयों को रिजाने के लिए बीजेपी ने गोरख धंदा शब्द के खात्मे का एलान किया मैं बीजेपी के इस कदम का स्वागत करता हूँ इसे संपूर नाथ समाज खुष हैं क्योंकि हम इसको बंद करने के लिए कितने बार ग्यापन दे चुके हैं योगी जी तक इस बात को पहुँचा चुके हैं हम बीजेपी के इस कदम को सहराना करते हैं और संपुर्ण नाथ समाज बीजेपी के पक्स में है क्योंकि गुरुख दंदा सब्द हमारे आरेद्य गुरुदेव के उपर हैं और इसे नाथ समपरदाई अपने आपको अपमनित महसूस करता हैं और हम इस कदम की सहराना करते हैं नाथ समाज के मठों और आसनों का पुंडोधार और जिर्नोधार किया जाएगा बीजेपी के संकल पत्र में गुरु गुरक नाथ का सम्मान यही नहीं थमा घोशना पत्र के बीसवे अध्याई में गुरु गुरक नाथ की जीवनी को राजस्थान पाठे पुस्तक मंडल की पुस्तकों में शामिल किया जाएगा गुरु गुरक नाथ के प्राचीन योग को पुस्तकों में छात्रों को पढ़ाया जाएगा गुरु गुरक नाथ के सम्मान के लिए उनका राजस्थान में राश्ट्री असमारक में बनाया जाएगा गुरु गुरु गुरक नाथ के पुराने योग और तंत्र के ग्रंथों को रखने के लिए लाइप्रेडी की स्थाफना की जाएगी लेकिन कॉंग्रेस को बीजेपी की ये सियासी शब्दावली सिर्फ धोंग लग रही राजस्थान में बीजेपी को चुनावी व्यतर्णी पार करने के लिए योगी आधितनास की ताकत में चाहिए मत्दान के पहले रुवी करन की उम्मीद योगी आधितनास पट्टिकी है एंटी इंकम्बेंसी फ्यक्सर को मात देने के बीजेपी योगी आदितिनाज के अनुयाईयों को साधने की कोशिश में जूटी है लिहाजा गोरक दंदा शब्द के नए माइने भी बीजेपी ने ढून निकाला है बीजेपी को इस नए एलान से क्या नफ़ा नुकसान हो सकता है ये तो 11 दिसंबर को चुनावी नतीजे तै करेंगे फिलहाल नाथ संप्रदाई के अनुयाईयों को रिजाने के लिए बीजेपी ने नया दाउं चला है जिसे जीट में बदलने की जिम्मेदारी योगी आदितिनाथ पर है योगी और नाथ संप्रदाई के अनुयाई उबसुंधरा राजे सरकार की सत्ता बचाने में कितने कारगर साबित होते हैं इस सवाल का जवाब भी आपको 11 दिसंबर को ही मिलेगा विरर रिपोर्ट जी मीडिया राजेस्थान के कई जिलों में नाथ पंथ का प्रभाव है बीजेपी इनके अनुयाईयों को रिजाने के कोशिश में जुटी है इसके लिए पाटिरी योगी आदितिनाथ का सहारा लिया जो खुद नाथों के पंथ राम पंथ के महन्त है सदियों से नाथ संपरदाई लोगों को समता का संदेश दे रहे हैं उत्तर प्रदेश के गोरक पूर से लेकर राजस्थान और मध्य प्रदेश तक नाथ संपरदाई की शाखाएं फैली है ये कोई अन्होनी नहीं कि गोरक नाथ के साथ गोरक धन्धा शब्द जोड़ गया सालों से इस शब्द को नाथ संपरदाई के अनुयाई खत्म करने की मांग करते रहें लेकिन बीजेपी के संकल पत्र में अब जाकर इसे जगह मिली है वजह भी साफ है योगी अधितिनाथ का सियासी असर जो राजस्थान के चुनावी रण में भी बीजेपी के काम आ रही है नाथ संपरदाई के राजनितिक प्रभाव की बात करें तो राजस्थान की बड़ी आबादी पर नाथ संपरदाई का प्रभाव है राजस्थान में अभी नाथ संप्रदाई के 46 बड़े मठ हैं इन मठों का चूरू, सीकर, जुन्जुनू, मंडी, मंडावा, हनुमानगर, बीकाने, रतनगर, जैपुर सहित कई और पडोसी जिलों में प्रभाव है नाथ संप्रदाई का इन मठों में खास प्रभाव होने का कारण ये है कि यहाँ नाथ संप्रदाई ने सामाजिक कारे भी किये हैं तो बीजेपी अगर नाथ संप्रदाई के अनुयाईयों को साधने की सोच रही है तो ये लाजिमी भी है क्योंकि उसके पास नाथ संप्रदाई के महंत योगी आदितेनाथ का चेहरा है लिहाजा बीजेपी के संकल पत्र में गोरक धंदा को डिलीट करने वाली घोशना वसुंदरा राजे सरकार का रक्षक भी साबित हो सकता है बीजेपी को गोरक धंदा शब्द सिर्फ संत गोरक नाथ महराज के अपमान का सूचक बर नहीं लग रहा बीजेपी इस बहाने राजस्थान के पिछड़े वर्ग के वोट बैंक को भी साधना चाहती है नाथ संपरदाई के तहट आने वाले जोगी नाथ और सिध्ध वर्ग राजस्थान में पिछड़े वर्ग के तहट आते हैं जाहिर है कि बीजेपी को इसका चुनावी फाइदा तो हो सकता है लेकिन कितना होगा ये फिलहाल तै नहीं है अब राजस्थान पिधानसपा चुनाव में बीजेपी क्यों है गुरू गोरक नाथ के भरू से ये तो आपने देख लिया लेकिन बीजेपी ने आखिर वक्त में ही आकर ये गोरक धन्दा कार्ट क्यों खेला ये भी आपको जाना बेहत जरूरी है देखें इस बोट में सदियों से नाथ संपरदाई लोगों को समता का संदेश दे रहे हैं उत्तर प्रदेश के गोरक पूर से लेकर राजस्थान और मध्य प्रदेश तक नाथ संपरदाई की शाखाएं फैली है ये कोई अन्होनी नहीं कि गोरक नाथ के साथ गोरक धन्दा शब्द जोड़ गय सालों से इस शब्द को नाथ संपरदाई के अनुयाई खत्म करने की मांग करते रहें लेकिन बीजेपी के संकल पत्र में अब जाकर इसे जगह मिली है वजह भी साफ है योगी अधितिनाथ का सियासी असर जो राजस्थान के चुनावी रण में भी बीजेपी के काम आ रही है नाथ संपरदाई के राजनितिक प्रभाव की बात करें तो राजस्थान की बड़ी आबादी पर नाथ संपरदाई का प्रभाव है राजस्थान में अभी नाथ संप्रदाई के 46 बड़े मठ हैं इन मठों का चूरू, सीकर, जुन्जुनू, मंडी, मंडावा, हनुमानगर, बीकाने, रतनगर, जैपुर सहित कई और पडोसी जिलों में प्रभाव है नाथ संप्रदाई का इन मठों में खास प्रभाव होने का कारण ये है कि यहाँ नाथ संप्रदाई ने सामाजिक कारे भी किये है तो बीजेपी अगर नात्समप्रदाई के अनुयाईयों को साधने की सोच रही है तो ये लाजमी भी है क्योंकि उसके पास नात्समप्रदाई के महंत योगी आधितिनात का चेहरा है लिहाजा बीजेपी के संकल पत्र में गोरक धंदा को डिलिट करने वाली घोशना वसुंदरा राजे सरकार का रक्षक भी साबित हो जकता है यह बताने की शायद ही जरूरत हो की उत्तर प्रवेश के मुख्यमंतरी योगी आदितिनाथ ने राजस्थान के गौरव महराणा प्रताप का चुनावी भाशन में नाम क्यों लिया दरसल योगी आदितिनाथ ने महराणा प्रताप के गौरव के साथ नाच संप्रदाई को जोड़ दिया यानि राजस्थान के गौरव के साथ नाच संप्रदाई का अनोखा में और माना प्रताप के त्याग और व्रदान की इस भूम में यद्जपी देश के अंदर हर स्वाविमानी ग्रक्टी हर स्वाविमानी नाग्रीप माना प्रताप के नाम पर संस्ताओं का नाम करण करता है लेकिन भारत की सन्यास की परंपरा में ये बहुत कम देखने को मिलता होगा लेकिन अगर आप गोरकपुर जाएंगे तो गोरकपुर में गोरक स्पीड के दोरा संचालित संस्थाएं कहीं वसुंदरा राजे सरकार राजस्थान में पात साल में सरकार बदलने की रवायत का शिकार न हो जाए लिहाजा बीजेपी की पूरी तैयारी है एक तरफ प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी राजस्थान के रण में हुंकार भर रहे हैं तो दूसरी और योगी आदितिनाथ तुफानी दौरा कर रहे हैं विकास और धर्म का ये कॉक्टेल राजस्थान की जनता को कितना पसंदा रहा है ये पृधान मंत्री मोदी और योगी आदितिनाथ की सभाओं में उम्री भीर से समझा जा सकता है राजस्थान में बीजेपी ने योगी आदितिनाथ की ताकत का फाइदा उठाने के लिए अब गोरक धंदा शब्द को कतरने की घोशना की है योगी आदितिनाथ की सभाएं राजस्थान के मुस्लिम बहुल और नाथ संप्रदाई के असर वाले इलाकों में कराई जा रही है योगी आदितिनाथ भी चुनाव को धर्म और राष्ट्रवाद के एजिंडे से जोड़ कर सत्ता विरोधी लहर को हिंदू राष्ट्रवाद में बहाना चाहते है संकल्प पत्र में नाथ संप्रदाई को तवज्जो का एक मकसद ये भी है दरसल बीजेपी के घोशना पत्र पर योगी आदितिनाथ की परचाई दिख रही है गोरक दंधा पर पाबंदी लगाने की मुंशा के पीछे भी बड़ा कारण उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदितिनाथ ही है हलांकि राजस्थान की राजनीती में नाथ संपरदाई का वोट निर्णायक नहीं होगा लेकिन बीजेपी ने योगी आदितिनाथ और उनके नाथ संपरदाई को तवज्जो देकर साबित करने की कोशिश की कि वो अखेले हैं जो नाथ संपरदाई के अनुजाईयों का ख्याल रखती है बीजेपी धार्मिक चिन्धों मठों और मंदिरों का सियासी समर में इस्तिमाल करती रही है राजस्थान के घोशना पत्र में अब की बार भी वो साफ दिख रहा है बीजेपी के संकल्प पत्र में नामी मंदिरों और मठों को लुभाने की भी कोशिश की गई है महंतों की लंबे समय से की जा रही मांग को संकल्प पत्र में शामिल किया गया है मंदिरों की देखबाल और पूजा के ये मंदिर की जमीन का 40 फीसदी भाग के वेबसाइक उपयोगत की छूट देने का वादा संकल पत्र में गौ तसकरी रोकने के लिए गौ रक्षा चौकियों की संक्या बढ़ाने, हर जिले में गौशाला खोलने और गौ अभ्यारणे बनाने का भी जिक्र किया गया है। और उनके गौरक नात महराज की महिमा के भरोसे चुनावी नया पार लगाना चाहती है, तो इसमें तवज्जो वाली कोई बात दिखती नहीं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बनने तक योगी आधितिनाथ सिर्फ गोरक पूर से संसद हुआ करते थे, लेकिन दूसरे राज्यों में उनके लिए तब भी चुनावी मंच सजाये जाते थे। योगी आधितिनाथ और नाथ संप्रदाई दोनों वसंधरा राजे सरकार को बचाने में काम्याब होते हैं या नहीं, इसकी तारीख तै है 11 दिसंबर, लेकिन कॉंग्रेस को बीजेपी के इस नए सियासी शब्दावली से सर्दी में भी पसीने आ रहे हैं। बीजेपी चुनावी वेतर्णी में गोरक धंदा को खत्म करने के ऐलान से क्या हासिल करेगी, ये सिर्फ ऐलान के धम पर नहीं बताया जा सकता। इंतजार है दिसंबर की साथ तारीख का जब जनता जनारदन वूत पर पहुँचेगी। विरोर पोर्ट जी मीडिया। बोलचाल की भाषा में कई बार गलत काम या हेर फेर के लिए गोरक धंदा शब्द का इस्तेमाल कर लिया जाता है। ऐसे मामलों में भी होता था जब कोई शक्स किसी तरह का औव विश्वस्तनिय आश्चर जनक काम कर देता था। कई लोगों की मानिता है कि गुरू गोरच नात के श्यस से हट योग वाले होते हैं और कई बार अगोरी प्रविटी के काम भी कर जाते हैं। लेकिन इतिहास और सहित्य के पन्नों पर नात संप्रदाई की कहानिया बिखरी पड़ी है। सहस्ता से जीवन जीने और जाती बिरादरी की दीवारें तोड़ कर समाज बनाने के लिए नात संप्रदाई हमेशा सजग रहा है। नात संप्रदाई के संस्थापक मत्सियंद्र नात गुरक नात के गुरु माने जाते हैं। इसके मूल प्रवर्तक हनवान जी माने जाते हैं। बजरंग बली हरती प्रंप्रा में ऐसे लोग देखता हैं। योगी आदितेनात के साथ सुधा है कि उनकी पहचान एक धार्मित महंत्की है। वो जहां जाते हैं वहां उनकी पहचान उनके साथ जाती है। लिहाजा किसी भी जगा योगी और नात से जुड़े लोगों का कनेक्शन अपने आप स्थापित हो जाता है। लेकिन बड़ा सवाल है कि क्या योगी की ताकत राजस्थान के रण में वह सुंधरा राजे सरकार की नईया पार लगा पाएगी। गरर पोर्ट जी मीडिया।